हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है titanic tushar पर और मेरा नाम है तुषार शर्मा। और आज एक बार फिर मैं आपके साथ जुड़ गया हूं एक नई वीडियो के साथ। और आज हम लेकर आ गए हैं आपके लिए नए नवेले गोलकीपर ग्लव्स का review, C K one Bumble goalkeeper gloves. एकदम जबरदस्त गोलकीपर ग्लव्स हैं। आप शायद इनके बारे में जानते हो ना जानते हो, अगर नहीं जानते तो जान जाओगे इस वीडियो को देखकर, और जानते हो तो जरूर आप देखने ही आए हैं इनका रिव्यू। तो जल्दी से हम रिव्यू को स्टार्ट करते हैं। टाइम खराब करना हमारे लिए बहुत बड़ी गलती होगी। इतने अच्छे गोलकीपर ग्लव्स के लिए हम आपको वेट नहीं करा सकते। जल्दी से इसका रिव्यू हम स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आपको क्या करना है, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, बेल आइकॉन को ऑन कर लेना है और साथ ही साथ एक लाइक भी इस वीडियो को दे देना है। हमको क्या करना है, हमको जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करनी है, जल्दी से रिव्यू स्टार्ट करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं टाइटैनिक रिव्यू। सबसे पहले बात कर लेते हैं इसकी ग्रिप या लेटेक्स के बारे में। तो यहाँ पे C K one Bumble goalkeeper gloves में एक जबरदस्त लेटेक्स आपको प्रोवाइड की गई है। लेटेक्स बहुत ही ज्यादा ग्रिपी है, आप देख भी पा रहे होंगे अपनी स्क्रीन पे। इसका हमने ग्रिप टेस्ट किया और देखिए यहाँ पे हमने किसी भी तरीके की ग्रिप स्प्रे का इस्तेमाल नहीं किया है, उसके बावजूद बॉल आती है चिपक जाती है, बॉल आती है चिपक जाती है, बॉल आती है चिपक जाती है, अरे छूटती ही नहीं। तो यहाँ पे अगर आप कोई ऐसा ग्लव ढूंढ रहे हो जिसमें आपको एक अच्छी ग्रिप चाहिए तो बिल्कुल ये आपके लिए बेस्ट ग्लव रहने वाला है। एक जबरदस्त ग्रिप ही आपको प्रोवाइड कर रहा है। बाकी अगर हम ध्यान से देखें, रोल थंब आपको दिखाई दे रहा है, जो कि हर एक प्रीमियम ग्लव में हम चाहते हैं कि कम से कम रोल थंब आपको मिले। लेकिन नॉर्मली हम ग्लव्स में क्या देखते हैं, रोल थंब है, ठीक है। यहाँ पे ये लेटेक्स एक्सटेंड हुई है, लेटेक्स को और एक्सटेंड किया गया इसके नीचे भी। ये आपके लिए एडवांटेज ही है, कुछ खराबी नहीं है। इससे आपकी कैचिंग के टाइम बॉल कंट्रोल बढ़ जाएगा। एक्स्ट्रा जितनी भी लेटेक्स मिल जाए बढ़िया ही है भैया, जहां भी मिल जाए। तो जितना ज्यादा लेटेक्स के साथ बॉल का संपर्क हो वो बहुत जबरदस्त रहता है। बाकी हमको क्या देखने को मिल रहा है कि एक्सटेंडेड Palm भी हमको देखने को मिल रहा है। नॉर्मली ग्लव्स कहाँ खत्म हो जाते हैं, नॉर्मली ग्लव्स यहाँ पे खत्म हो जाते हैं, लेकिन ये ग्लव और नीचे तक जा रहा है, इसकी लेटेक्स और नीचे तक जा रही है, ये यहाँ पे खत्म नहीं हो रही है। लेकिन हम क्या देख रहे थे, अभी पिछले दिनों हमने कोबो के अभी गोलकीपर ग्लव्स को रिव्यू किया है। जो प्रीमियम गोलकीपर ग्लव्स आजकल बनाए जा रहे हैं उनमें ये फॉलो किया जा रहा है कि जो लेटेक्स है, खासकर प्रीमियम गोलकीपर ग्लव्स में भी जो निटेड गोलकीपर ग्लव्स हैं, जिनका Backhand निटेड होता है, उन गोलकीपर ग्लव्स में जो लेटेक्स है वो एक्सटेंड करके दी जा रही है, वो एक्सटेंडेड Palm दिया जा रहा है, नीचे की तरफ थोड़ा और एक्सटेंड किया जा रहा है। लेकिन इसमें और उनमें क्या फर्क है? फर्क ये है, वो तो फ्लैट सरफेस दे रहे थे, यहाँ पे चेंज हुआ है। इन्होंने साइंस का इस्तेमाल किया है, इन्होंने दिमाग लगाया है, इन्होंने इनोवेट किया है, इन्होंने बहुत ही अच्छी तरीके से दिमाग लगा के यहाँ पे चेंजेस किए हैं। इन्होंने फ्लैट सरफेस करके इन्होंने सिर्फ और सिर्फ उतारा नहीं है कि भैया एक्सटेंडेड Palm दो बात खत्म, नहीं, इन्होंने एक्सटेंडेड Palm दिया है, लेकिन ये अलग सा इतने हिस्से में आप देख पा रहे होंगे, इतने हिस्से में यहाँ से लेके यहाँ तक, ये जहां मेरा हाथ चल रहा है, ये इतने हिस्से में कुछ अलग सा पैटर्न आपको देखने को मिल रहा है। ऊपर तो सारा ये फ्लैट सरफेस है, नीचे ये अलग सा एक डिजाइन, अलग सा एक पैटर्न आपको देखने को मिल रहा है। ये कोई अलग वो नहीं है मटेरियल, ये लेटेक्स ही है, आपको मैं पास से भी दिखा दूं, ये लेटेक्स ही है, यही मटेरियल यहाँ पे है, लेकिन अलग पैटर्न के साथ दिया गया। इसका क्या फायदा है ये आप पूछोगे मेरे से, मैं आपको आंसर दे देता हूँ। ये बहुत दिनों से चलता आ रहा है, ये हम पहले भी कई गोलकीपर ग्लव्स में देखते हैं। इसका फायदा क्या है, इसका फायदा ये है, सबसे जो वल्नरेबल एरिया होता है गोलकीपर ग्लव्स का वो यही हिस्सा होता है। Because हमारे गोलकीपर्स का क्या हाल है, जो हमारे गोलकीपर्स हैं जो बिगिनर्स हैं, प्रोफेशनल्स की बात नहीं कर रहा मैं, जो बिगिनर्स हैं उनकी डाइविंग टेक्निक बहुत खराब होती है और इसी वजह से वो ग्लव्स को बहुत जल्दी डिस्ट्रॉय कर लेते हैं। वो बॉल को पकड़ने के लिए जब डाइव करते हैं तो उनका हाथ ऐसे नहीं जाता, ग्लव ऐसे नहीं जाता, वो ग्राउंड पर घिसड़ते हुए ले जाते हैं, ग्राउंड पे संपर्क कराते हुए ग्लव को ऐसे डाइव मारते हैं, उनका कंट्रोल ही नहीं है डाइव पे। तो डाइविंग टेक्निक खराब होने के कारण उनका ग्लव जो सबसे पहले फटता है वो यहां से फटना स्टार्ट होता है। ये सबसे वल्नरेबल एरिया है गोलकीपर ग्लव में जो फटना स्टार्ट, और एक बार ये पूरा सारा फट गया तो पूरा गोलकीपर ग्लव खराब, तो ड्यूरेबिलिटी होगी जीरो। तो ये बहुत अच्छे स्टेप्स लिए जा रहे हैं हर एक गोलकीपर में देख रहा हूँ बहुत सारे गोलकीपर ग्लव्स में ये किया जा रहा है जिससे कि गोलकीपर ग्लव की ड्यूरेबिलिटी बढ़ाई जाए। तो यहाँ पे हमने देखा था निविया एस्टेंग में देखा था हमने, वो ट्रायंगल दिया गया था। हमने रॉयश, अभी नया एक गोलकीपर ग्लव आया रॉयश का, रॉयश रीग्रिप, उसमें दो ग्रिप दी गई हैं, दो लेटेक्स दी गई हैं, एक फटी तो नीचे रहेगी दूसरी, ड्यूरेबिलिटी बढ़ाने के लिए। हमने इससे पहले कई सारे एडिडास के गोलकीपर ग्लव्स में ये सेम टेक्निक को यूज होते हुए देखा है। बाकी यहाँ पे इन्होंने कुछ अलग तरीके का करने की कोशिश की है। यहाँ पे फ्लैट सरफेस है, यहाँ पे इसके पीछे साइंस क्या है कि ये डिजाइन जो दिया गया है, ये कुछ अलग सा जो पैटर्न दिया गया, इससे फायदा क्या होगा, जब आपका ग्लव ग्राउंड के साथ उसका संपर्क होता है, फ्रिक्शन बनता है, फ्रिक्शन की वजह से ही ये गोलकीपर ग्लव फटता है, ठीक है। उस फ्रिक्शन को कम करने के लिए ही इस डिजाइन का इस्तेमाल किया गया। जितना कम कांटेक्ट दो सरफेसेस के बीच होगा उतना ही कम फ्रिक्शन होगा, तो उसको ही ध्यान में रखते हुए ये डिजाइन आपको दिया गया है। इस डिजाइन का यही फायदा है। तो जब ये, अगर आप खुद भी थोड़ा सा कॉमन सेंस लगा के सोचो, जब ये नीचे अगर गलती से घिसा गया, देखिए कई बार ना पता नहीं रहता, आप कॉन्शियस नहीं होते उस समय, अनकॉन्शियस स्टेट में कई बार वो चला जाता है, हाथ ऐसे ही चला जाता है। वो तो आपको प्रैक्टिस के द्वारा सुधारना होगा कि आप अनकॉन्शियस स्टेट में भी वो हाथ ऐसे ही जाए। तो कई बार ऐसे चला जाए तो ऐसा ना हो कि आपका महंगा ग्लव है, पैसे आपने लगाए और वो फट जाए इतनी जल्दी, वो ऐसा ना हो, खराब हो जाए, ऐसा ना हो, उसको इंश्योर करने के लिए ये डिजाइन पैटर्न दिया गया है जिससे कि इसकी ड्यूरेबिलिटी हाई हो जाए। तो मैंने बहुत टाइम ले लिया इसको समझाने में, because ये एक अलग सी चीज़ यहाँ पे यूज की गई है, बहुत ही अच्छा दिमाग लगाया गया है और मुझे लगता है कि मुझे समझाना चाहिए था आपको, और इसी वजह से मैंने थोड़ा टाइम लिया है। अभी रिव्यू को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर देते हैं, जल्दी जल्दी आपको आगे के इसके फीचर्स बता देते हैं। देखिए भागना मत इस रिव्यू से, अभी बहुत सारी चीज बाकी है, पूरा रिव्यू देख के जाना यार। अगली बात करते हैं इसकी backhand. C K one Bumble goalkeeper gloves में आपको यहाँ पे निटेड Backhand देखने को मिल रहा है। आजकल मोस्ट ऑफ the gloves में आपको निटेड Backhand ही देखने को मिल रहा है, because ये चल रहा है आजकल का प्रीफर्ड जो Backhand है वो निटेड Backhand ही है। क्या होता है कि निटेड Backhand पे एक अच्छा सा मटेरियल दे दिया जाता है पीछे की तरफ, because Backhand में सबसे मेन चीज हम क्या देखते हैं कि आप पंचिंग के लिए वो Backhand सक्षम है कि नहीं, अच्छी पंचिंग हो पाएगी या नहीं हो पाएगी, तो वो बहुत जरूरी है चेक करना, और वही हम आपको बताने वाले हैं। ये मटेरियल जो दिया गया है देखने में तो बहुत अच्छा लग रहा है, क्या सक्षम भी है उतना? तो हम आपको बता दें ये बहुत ही अच्छा प्रीमियम क्वालिटी मटेरियल है। एक तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, जो बॉल का इंपैक्ट यहाँ पे आपके आने वाला है अगर आप पंच करोगे उसको तो रोकेगा ही रोकेगा, साथ ही साथ बहुत दूर बॉल क्लियर भी करने में ये सक्षम रह पाएगा। क्यों रह पाएगा? क्योंकि ये अंदर की तरफ जा रहा है और एकदम से बाहर की तरफ आ रहा है, अंदर की तरफ जा रहा है, एकदम से बाहर की तरफ आ रहा है। ये एक फोर्स क्रिएट करेगा, जब बॉल का इसके साथ संपर्क होगा वो दूर जाएगी और आपके हाथ पर भी कोई खासा फर्क नहीं पड़ेगा, because ये बहुत स्ट्रॉन्ग मटेरियल है। कोई ऐसा ही बेकार सा मटेरियल यहाँ पे नहीं दे दिया गया, एकदम प्रीमियम ग्लव में एकदम प्रीमियम मटेरियल आपको दिया गया है C K one Bumble goalkeeper gloves में। मैं आपको और पास से भी दिखा सकता हूँ, अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा मेरी बातों पे, बहुत ही स्ट्रॉन्ग मटेरियल है ये C K one Bumble goalkeeper gloves का, और देखने में भी एक ज़बरदस्त डिज़ाइन यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। कुछ गोलकीपर्स को क्या है, वो डिज़ाइन के हिसाब से गोलकीपर ग्लव्स को खरीदते हैं, तो उसमें भी ये कहीं पीछे नहीं है। क्या ज़बरदस्त लुक आ रहा है यार। लेकिन साथ ही साथ हमको लुक ही नहीं देखना होता, क्या वो काम करके दे रहा है जो आपको चाहिए, बिल्कुल दे रहा है, कोई कमी नहीं है। ये जो ब्रांडिंग हुई है ना यहाँ पे सी के वन की, ये भी वही मटेरियल है, ये थोड़ा कम स्ट्रॉन्ग है, इससे कम स्ट्रॉन्ग है, ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, because यहाँ बॉल कम लगती है। मोस्टली जो हम पंचिंग करते हैं वो यहाँ से करते हैं, इस एरिया से, है ना, तो यहाँ बहुत अच्छा है। साथ ही साथ हमको क्या देखने को मिल रहा है, यहाँ साइड में कभी भी मैंने आज तक किसी गोलकीपर ग्लव में यहाँ पे कोई मटेरियल नहीं देखा पंचिंग के लिए। जब आप पंचिंग करोगे तो बिल्कुल ये एरिया भी उसमें साथ में होगा, यहाँ पे ज़रूरी है। हो सकता है आपकी उंगलियां बच जाए, अंगूठा टूट जाए, ऐसा इंपैक्ट आए, या फिर बॉल के ऊपर अच्छा क्लियरेंस ना हो पाए। ज़रूरी थोड़ी है जब आप मैच में हो तो बिल्कुल यही एरिया ऐसे जाएगा, ऐसे जाएगा और पंच करेगा, उस समय पता नहीं होता, उस समय हाथ जाता है बस। तो जितना ज़्यादा मटेरियल होगा स्ट्रॉन्ग, उतना ही अच्छा क्लियरेंस हो पाएगा। तो ये बहुत अच्छा, बहुत दिमाग लगाया है सी के वन वालों ने, बहुत दिमाग लगाया है, बहुत सोच समझ के इस ग्लव को बनाया गया है। अभी तक का बेस्ट Backhand और अभी तक का बेस्ट लेटेक्स मुझे देखने को मिला है। अभी आगे और बात करेंगे और क्या क्या बेस्ट है या फिर कुछ कमी भी है। इस रिव्यू में आपको टिकना पड़ेगा, थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन प्लीज पूरी वीडियो ही देख के जाना, बीच में से मत छोड़ो, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त। अगली बात कर लेते हैं इसके रिस्ट स्ट्रैप और रिस्ट बैंड के बारे में। तो यहाँ पे आपको दिए गए हैं रिमूवेबल डिटैचेबल रिस्ट बैंड्स। तो जब भी किसी भी गोलकीपर ग्लव में रिमूवेबल रिस्ट बैंड दिए जाते हैं, हम सबसे पहली चीज़ क्या देखते हैं कि बिना इन रिस्ट बैंड्स के क्या परफेक्ट फिट मिल रहा है आपको, तो वो चेक करना बहुत ज़्यादा जरूरी है, because तभी इसका फायदा, नहीं तो साथ में जोड़ के दे देते, फायदा क्या है फिर उसका। अगर आपको पसंद है बिना रिस्ट स्ट्रैप के खेलना, तो क्या ये पॉसिबल हो पा रहा है, क्या इतना अच्छा फिट आपको रिस्ट पे बिना रिस्ट बैंड के मिल पा रहा है, बिना रिस्ट स्ट्रैप के मिल पा रहा है, वही चेक करना है। वही मैं चेक करता हूँ आपके सामने, आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, देखिए ऐसा नहीं है कि आप बिना रिस्ट स्ट्रैप के खेल नहीं सकते, फिट है, अच्छा फिट है, टाइट फिट है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि इतना टाइट फिट है कि बिल्कुल ही आपके हाथ को दबोच लिया है, नहीं, एक नॉर्मल सा फिट है। बिल्कुल ये नहीं है कि बिल्कुल आपके हाथ को बांध दिया कि जैसे किसी के गले को दबा देते हैं और सांस भी ना आए, ऐसा नहीं है। फिट है, अच्छा फिट है और मेरे हिसाब से सही फिट है। लेकिन फिर भी मैं कहूँगा कि इस फिट के साथ कोई गोलकीपर मुझे नहीं लगता मैच में खेलेगा और मुझे लगता है उसको ज़रूरत पड़ेगी रिस्ट स्ट्रैप की। तो थोड़ा और अच्छा फिट यहाँ पे हो सकता था, ऐसा नहीं है बिल्कुल बेकार है, आप देख भी पा रहे होंगे, ऐसी कोई जगह आपको दिखाई नहीं दे रही है, एकदम टाइट फिट है। ये देखिए, ये उंगली मैंने घुसाई तो एकदम टाइट फिट है, ये अंगूठा घुसाया, सॉरी, अरे यार, तो एकदम टाइट फिट यहाँ पे आपको दिया गया। लेकिन फिर भी मैं आपको कहूँगा कि आपको ज़रूरत पड़ने वाली है, अगर आप मैच में खेल रहे हो तो आपको ज़रूरत पड़ने वाली है रिस्ट स्ट्रैप की। तो रिस्ट स्ट्रैप आपको यहाँ पे ऐसे लगाना है, ये आपने लगाया, ये ये, और अब एकदम टाइट फिट आपको रिस्ट पे मिल रहा है, एकदम टाइट फिट।
जो थोड़ी बहुत कमी थी वो पूरी कर रहा है यहाँ पे रिस्ट स्ट्रैप। तो एक कमाल का यहाँ पे रिस्ट स्ट्रैप, एक अच्छी क्वालिटी का रिस्ट स्ट्रैप आपको प्रोवाइड किया गया है। बाकी बस थोड़ा सा और अच्छी बिना रिस्ट स्ट्रैप के यहाँ पे फिटिंग हो सकती थी, because मेरा हाथ थोड़ा सा यहाँ से वाइड है, कुछ लोगों का वो नहीं होता तो उनके लिए थोड़ी सी ढीली फिटिंग हो सकती है, उस हिसाब से मैं कह रहा हूँ। बाकी मेरे लिए तो एकदम टाइट फिट है, मेरे लिए तो एकदम टाइट यहाँ पे फिट यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है। अगली बात कर लेते हैं Finger Protection की। क्या इस गोलकीपर ग्लव में Finger Protection आपको दी गई है या नहीं दी गई है? तो आपको बता दूं कि Finger Protection यहाँ पे आपको प्रोवाइड नहीं की गई है C K one Bumble goalkeeper gloves में। ये प्रोफेशनल गोलकीपर ग्लव है, प्रोफेशनल गोलकीपर्स के लिए है, तो मुझे नहीं लगता उनको ज़रूरत होती है किसी भी Finger Protection की। और मैच में वो थोड़ा सा हाथ को टाइट कर देती है Finger Protection, तो वो एक परेशानी रहती है, मुझे बहुत बड़ी परेशानी लगती है, वो पंच नहीं बन पाता और इस वजह से मैं पसंद नहीं करता हूँ Finger Protection. लेकिन अगर आपके हाथ में चोट लगने की आपको डर है कि कहीं चोट ना लग जाए, आपकी उंगली ना टूट जाए, देखिए यहाँ से एक बहुत अच्छा मटेरियल पीछे दिया गया है जो कि बॉल के इंपैक्ट को तो आपके ऊपर आने नहीं देगा। बाकी आपकी किस्मत है। देखिए मैं हमेशा एक बात कहता हूँ जो बहुत ज़रूरी है कहनी, कि चोट का रिस्क है तभी तो गोलकीपिंग से इश्क है।
वाह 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 वाह।
अगली बात कर लेते हैं इसके कट के बारे में। तो यहाँ पे इस गोलकीपर ग्लव में आपको दिया गया है हाइब्रिड कट। हाइब्रिड कट कहें या फिर इसको हम कह सकते हैं नेगेटिव हाइब्रिड कट, because ये नेगेटिव कट ही है। नेगेटिव कट में हाइब्रिड, हाइब्रिड का मतलब क्या होता है, कुछ मिक्स होना किसी चीज़ में। तो ये क्या नेगेटिव कट में यहाँ पे कुछ मिक्स है, क्या मिक्स है, ये जो आपको दिखाई दे रहा होगा, ये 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 यहाँ पे टाइट फिट देने के लिए ये फिंगर्स पे आपको यहाँ पे ये हाइब्रिड कट दिया गया है, जिससे कि एकदम लॉक्ड इन फिट आपको प्रोवाइड किया जाए। देखिए पहले ही आपको पता ही होगा अगर आप मेरी वीडियोस देखते आ रहे हैं, नेगेटिव कट आजकल का most preferred cut modern days का, और बहुत ही अच्छा लॉक्ड इन फिट देता है वो अपने आप में ही। और उसके साथ साथ और अच्छा फिट देने के लिए थोड़ा सा इसको हाइब्रिड कर दिया गया है। यहाँ पे ये अलग तरीके से कट को किया गया है, जिससे कि यहाँ पे आपको एकदम टाइट फिट हो और मैच में आपको टाइट फिट मिले, इससे बढ़िया बात हो नहीं सकती। सबसे ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है आपको मैच में, तो कट बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है मैच गोलकीपर ग्लव्स में। लोग नहीं इसके बारे में ज़्यादा ध्यान देते, लेकिन बहुत ज़रूरी होता है। तो ज़बरदस्त टाइट फिट भी हमको यहाँ पे इस गोलकीपर ग्लव में मिल रहा है इस नेगेटिव हाइब्रिड कट के साथ। अगली बात कर लेते हैं वेट, फिट और आइडियल फॉर। तो सबसे पहले बात करें वेट की, तो ये एकदम लाइट वेट सा गोलकीपर ग्लव है, बिल्कुल लाइट वेट है, जबकि पीछे एक बहुत स्ट्रॉन्ग मटेरियल यूज हुआ है, उसके बावजूद भी एकदम लाइट वेट, आपको लगेगा ही नहीं आपने ज़्यादा कुछ भारी सा पहना। और मैच में ऐसा गोलकीपर ग्लव ही आपको चाहिए कि आपको फील ना कराए कि आपने कुछ भारी सा पहना है, बहुत ही लाइट वेट है। उसके सिवा बात करें इसकी फिट की, तो रिस्ट पे आपको मैंने बताया एक अच्छा फिट दे रहा है। थोड़ा सा जिनके हाथ यहाँ से पतले होते हैं उनके लिए थोड़ी दिक्कत हो सकती है, लेकिन उसके लिए आपको दिया गया है Wristband दिया गया है, ऐसा नहीं रिस्ट बैंड नहीं है, विदाउट Wristband नहीं है, डिटेचेबल रिमूवेबल Wriststrap है, वो आप कभी भी लगा सकते हो, कभी भी हटा सकते हो, जैसे आपकी मर्जी हो वैसे यूज़ कर सकते हो। बाकी बात करूँ फिट की, तो मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम लगी है फिट में, वो मैं आपको पहन के ही बता पाऊंगा। देखिए इस गोलकीपर ग्लव में मुझे कमी निकालना मुश्किल हो गया था, ये अकेली कमी मुझे यहाँ पे दिखी, उसके बारे में आपको मैं बता देता हूँ। थोड़ा सा ये बबलिंग जो मुझे दिखाई दे रही है, ये देखें, ये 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 जो है ना, बहुत बहुत सारे गोलकीपर्स को ये पसंद नहीं आता।
दूसरी चीज़, ट्रू टू साइज़ नहीं है। मेरा साइज़ है एट, ये भी एट ही है, ये इतना इतना जो है ना थोड़ा ऊपर है, तो उतना ज़्यादा मुझे फिट नहीं है आ पा रहा। हो सकता है मेरे साथ प्रॉब्लम हो, आपके साथ ना हो, लेकिन मुझे जो लग रहा है मैं आपको बता रहा हूँ, थोड़ा सा फिट में मुझे प्रॉब्लम लग रही है, बाकी तो कोई दिक्कत नहीं है। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही बड़ा है, थोड़ा सा ट्रू टू साइज़ नहीं है, बिल्कुल फिट नहीं है। यहाँ से थोड़ा सा ऊपर मुझे ये लग रहा है, ये मेरे साइज़ से थोड़ा सा ज़्यादा है। और यहाँ पे जो बबलिंग हो रही है उसके बारे में बात करूँ, थोड़ी सी ये दिक्कत है, बाकी कोई ऐसी खास दिक्कत इस गोलकीपर ग्लव में मुझे नहीं दिखाई दी अभी तक। उसके सिवा बात करें आइडियल फोर की, तो किन गोलकीपर्स के लिए आइडियल रहेगा? बिल्कुल प्रोफेशनल गोलकीपर्स के लिए ही ये आइडियल है, बिगिनर्स इसे ना खरीदें तो ही बेहतर है, बाकी आपकी मर्जी। दूसरी बात, ये मैच के लिए बेहतर रहेगा या प्रैक्टिस के लिए आइडियल रहेगा? देखिए ये रहेगा मैचेस के लिए आइडियल। प्रैक्टिस में इतना महंगा ग्लव कहाँ यार, इतना पैसा आ रहा है तो फिर ऐसे करो एडिडास की तरफ ही चले जाओ ना, एडिडास के खरीदो महंगे महंगे ग्लव्स। क्यों खरीदते हो सी के वन? नहीं नहीं खरीद लो, कोई दिक्कत नहीं। अगर आप ज़्यादा ही अमीर हो तो फिर यूज़ कर सकते हो, आप एडिडास के गोलकीपर ग्लव्स यूज़ करते हो मैचेस में, फिर तो आप इसे प्रैक्टिस में यूज़ कर सकते हो। लेकिन मैं तो अपने जैसे लोगों के बारे में बात कर रहा हूँ, उनके लिए बहुत महंगा ग्लव है और उनको सिर्फ ये मैचेस में ही यूज़ करना चाहिए। प्रैक्टिस के लिए बहुत सारे ग्लव्स हैं यार मार्केट में, खरीद लो यार उन्हें, उन्हें रख लो प्रैक्टिस के लिए, इसे मैचेस में यूज़ कर लो, ज़बरदस्त ग्रिप है इसके पास, सब कुछ मैचेस के लिए ही है। अगली बात कर लेते हैं इसकी साइज़ और इसकी अवेलेबिलिटी के बारे में। तो साइज़ जो अवेलेबल है इस गोलकीपर ग्लव्स के वो हैं सेवन, एट, नाइन, टेन। इसमें अगर आपका कोई भी साइज़ है तो आप इसको खरीद सकते हो। ये चार साइज़ में ये गोलकीपर ग्लव अवेलेबल है। अच्छा, आप पूछोगे कहाँ पे अवेलेबल है? देखिए ये इंस्टाग्राम बेस्ड कंपनी है सी के वन, और इंस्टाग्राम पे इनका हैंडल है सी के वन जी के। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दिया है, आप वहां से जाके इनको डी एम करो, आप आप इनसे सारी इन्फॉर्मेशन ले सकते हो, किस तरीके से आपको परचेज करना है, आप सारी बात आराम से जाके कर सकते हो। बहुत ही फ्रेंडली आपसे ये बातचीत होगी और किसी भी तरीके का डर नहीं है भाई। बहुत ट्रस्टेड ब्रांड है, बहुत गोलकीपर्स यूज कर चुके हैं, बहुत गोलकीपर्स इनसे ग्लव मंगा चुके हैं। बाकी मैं तो हूँ ना, मेरे पे तो विश्वास है, इतने सालों से आप मेरे साथ जुड़े हुए हो, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। सी ओ डी not available तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं हूँ ना, जब तक मैं हूँ कोई परेशानी आपको नहीं आने दूंगा। बाकी आपकी मर्जी है, आपको ट्रस्ट करना है नहीं करना है। बहुत ही ट्रस्टेड ब्रांड है, बहुत गोलकीपर्स यूज कर चुके हैं। तो लास्ट में बात कर लेते हैं इसके प्राइसेस के बारे में। तो इसकी एम आर पी है two thousand nine hundred ninety nine, उनतीस सौ निन्यानवे में आपको मिल रहा है। और मुझे लगता है जितने इसके फीचर्स मैंने आपको पूरी इस वीडियो में, पूरे इस रिव्यू में बताए हैं, मुझे नहीं लगता कि ये कोई ज़्यादा प्राइस इसका है। बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में आपको मिल रहा है। आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके इसको खरीद सकते हैं। बस ऐसी ही वीडियोस आपके लिए आती रहेंगी। अभी तो बहुत सारे रिव्यूज़ आने हैं भाई, लगातार रिव्यूज़ की लाइन लगने वाली है, अच्छी अच्छी वीडियोस आपके लिए आने वाली हैं। आप बस तैयार बैठे रहिए और अच्छे अच्छे व्यूज़, अच्छे अच्छे लाइक्स, अच्छे अच्छे सब्सक्राइब्स मुझे देते रहिए, बस और कुछ नहीं चाहिए। धन्यवाद।